साथी वग्यान कुस्तक दा पार्फ नमबर 6 जैविक प्रक्रियावादा ओपविशा मनुखी साप अरनाली बारे पढ़ाएंगे मनुखी साप अरनाली जो वातावर्न हते श्रीर दे विचाले गैसनला अदान परदान कर दी है आओ जानिये मनुखी साप अरनाली पढ़न दे मौक उदेश सिखन उदेश विचाले गैसनला अदान परदान बारे जानना साप अरनाली ते कसरद्दा की प्रवाव पहन्दा है अते सा परनाली ते तमाकू नोशी दा बुरा प्रवाव की हुंदा है सो प्यारे बच्चेओ आई दे केस दे आई वेच असी दस्येगे उदेश्या बारे कहल बात करांगे मनुक्की सा परनाली पडम तो पेला आउ जानिये के सा लेना अते सा किर्या वेच की अंतर है आम करके साड़े मना वेच ए परम हुंदा है के सा लेना अते सा किर्या एक कोई हन की अजेहा है कमल सर नहीं नवजी साथ सा लेना अते सा किर्या वेच बहुत ज़्यादा अंतर है सा लेना वाता वर्न विच्चों आक्सीजन जोक्त गैसां दा अंदर ले जाना अते कार्बन डायकसाइड जोक्त गैसां दा श्रीर विच्चों बार करना जोदो के सा क्रिया, सा किरया वेच, सेला वेचलि कार्भो हाइड्रेटा नू, आठशी जनदा आठशी करने कीपने कांच जंदा है जेसनल और्चा करभान डायकसाइड अते जानवा आशिक उथपन हुंदे हैं इस पर किरया नू सा किरया क्या हाजनदा है सो प्यारे विद्यार्थियो मैंनू उमीद है तुषी इना दोहां विच हुन अंतर जान गए होंगे सा लेना एक सदार्न के रिया है ज़ाद की सा के रिया एक जटिल के रिया है आओ हुन सा लेना अते सा के रिया दी प्रबाशा पढ़िए सा लेना सा लेना एक पोतिक के रिया है जिस वेच साड़े श्रीर दा वाता वरन नाल आकसीजन अते कारबन डायपसाइड वर्गिया गैसा दा वटांदरा हुन दा है जटों के सा किरिया सा किरिया जीवत से लावेच होन वाली एक जैवर साइनिक किरिया है जिस वेच्च कारबो हाइड्रेता दे आकसी करंतो बाद कारबन डायपसाइड पानी अते पूर्जा उत्पन हुन दी है नजी सर कि सा किरिया दिया ये को किसमा हुन दिया हैं बिलकु सर सा किरिया दिया दिया के दो किसमा हैं आकसी सा किरिया अते अनाकसी सा किरिया आक्सी सा क्रिया वो सा क्रिया हुंदी है जिस विच ऑक्सीजन वर्ती जन्दी है पाप के जेडी सा क्रिया ऑक्सीजन दी मजूदगी विच हुंदी है अते जित्ते पोजन दा पूरण आक्सी करन हुंदा है उसनों असी आक्सी सा क्रिया केंदे हैं इस वेच पुछ कोटी दे जीव, जीवे मनोख, पेड़ कोदे पंची आ जन्दे हन आकसी सा किरया दुरान जेडी उर्जा पैदा हुंदी है ओ एटीपी रूब दे वेच जमा हो जन्दी है सर इस एटीपी की जो है? एटीपी एडिनोसीन ट्राइफास्टेट जेडी उर्जा पैदा होवेगी ओ इस दे बंदना वेच समा जन्दी है ते जोदो एटीपी बंदन टुट दे हन तब फेर उर्जा पैदा हुंदी है जिसनोसी वखवख किरया मा लई वर्त लें दे है नजीस सर आकसी सा किरया सेल्वे किरपा वेच हुंदी है बहुत ही वदिया प्रेशन है सर एहे सैल दे अंदर वक वक पडामा वेच होंदी है इस दा पहला पडा जिसनों असी गलाइकोलाइसिस कहन दे हां ओहो साइटोपलाजम जाँ सैल द्रोग वेच वापदा है अते इस दा अगला पडा जिसनों असी क्रेप साइकल कहन दे हां माइटो कॉंट्रिया वेच वापदा है सा करिया दी अड़ी किसम अनाक्सी सा करिया है अनाक्सी सा करिया जिवे के नाम तो ही पता लगदा प्या है ओ सा करिया जो आक्सी जन दी अन्होद वेच होई इस विच्च याद रखना पोजन दा पूरा आक्सी करन नहीं हुदा एक किरिया आम्तोर्टे निमनकोटी जीवा जैला तर एक सैनी जीवा विच्च हुदी है जिवेके उलिया कोज जीवानू प्रोड़ों अधी अनाक्सी सा करेक किरिया समय सर ठी पैदा हुदा है सर अनाक्सी सा किरिया जो के उलिया जा छोड़े जीवा विच्च हुदी है उस विच्च गुलुकोज दा जास दा अनकार्बोहाइड्रेटां दा पूर्ण आक्सी करन ना होंते ही इथाईलर कोल कार्बन डायक्साइड अते दो एटीपी उर्जा उत्पन हुदी है सिर्फ दो एटीपी सर जोड़ों पूरा आक्सी कर नहीं हुदा तब उर्जा भी मात्रा भी काट्ट पनुदी है एक किरिया सिर्फ ते सिर्फ सेल द्रव पाव साइटो प्लाजम देच ही वाप कर दी है नाके माइटो कोंडरिया वेच सो प्यारेग द्यार थियो एथे तो अडेवा अस्ते असी एक प्रेशन लेके हैं यहां वी आक्सी सा के रिया अते आनाक्सी सा के रिया दासान जा प्ड़ा केडा है कमणा सार तुसी सनुंत दस्ट्चय के आनाक्सी सा करिया जादा दतर निमनकोटी गीमा मेंच हूंदी है कि यही साठे वेच नहीं हो सकती प्रेशन लेक्विया क्यों एक थे में तो में दसना चाहांगा क्या कोई खास ओन वेच साठे श्रीर में चीस ही नहीं हुंदी है कदों भी है जोदो तुसी एकदम बहुत सखत कसरत कर दे हो जहां कोई एकदम पारी काम कर दे हो तो साड़े पेशी टिशू नहीं ऑक्सिजन दी मिकदार काट जादी है काट मिल भी है जिस कारण साड़े पेशी टिशू वेचे लेक्टिक असिड उत पनुदा है तुसी सुनयां ही हुने जदों सी बहुत सखत कम कर दे हैं तो साड़े बामा दे पेशी टिशू जहां लगता दे पेशी टिशू वेचे दर्द भून लागे जलता है इसनों मस्कु लेक्टिक ऐसीड उत पनुदा है ते ही साड़े दर्द दा कार्न बंदा है प्यारे बच्च्यों अव एकवरी फिर आक्सी सा के रिया अते आन आक्सी सा के रिया वेच अनतरश करष्ट करिए आक्सी सा कि रिया और सा कि करिया जो आक्सी जन्दी होंद वेच हुंदी है जदोंके अनाक्सी सा करिया आक्सी जन्दी अन्होंद वेच हुंदी है अच्छो आक्सी सा करिया वेच कार्बो हाइड्रेट ना पूरन रूप वेच आक्सी कार्ण हुंदा है जदोंके अनाक्सी सा करिया वेच कार्बो हाइ रेटाँ दा पूरान रुप वीच आक्सी करना नहीं हुन्दा। आक्सी सा किरिया है यह सा किरिया वड़े जीवां वीच हुन दी है जिमी के मनुख पंची जा वदे पुद्धे आ दी पर इस्दे उल्टन अनयाक्सी सा कि रिया जो के निमन कोटी जीवां मेंच हुंदी है जिविके उल्या जीवाननू जा कोच प्रोटो जुआ सुप्यारी बच्चो हुन तुसी आक्सी अते अनाक्सी सा कि रिया वेच अंतर समझ ही गई होंगे आउ विद्यार्थियो हुन असे मनुख्यी सा प्रनाली बारे विश्थार पूर्वक पड़ दे हां मनुख्यी सा प्रनाली दे मोख आंग हन बच्चो, सा परनाली बारे पढ़न तो पहला आउवे किये कि सा परनाली दे मुख आंग साड़े श्रीर वेच कित्थे कित्थे स्थित हन। सार्यां तो पहला आंग नक जित्थों साड़ी सा परनाली दी श्रुवात हन्दी है। इस तो अगला आंग है सांग जिसनू इंगलिश वेच फेरेंक्स वी किया जन्दा है। इस तो बाद कंट जिसनू असी लेरेंक्स केंदे हां। अते लेरेंक्स तो बाद एक लंबी सा नाली हुन्दी है जिसनू इंगलिश वेच ट्रेक्या किया जन्दा है। तो बाद एक नाली दोपा गावेच वंडी जन्दी है जिनना नू ब्रोंकाई केंदे हां। अते ब्रोंकाई तो बाद साड़े सा पर नाली दे मोख आंग फेफडे हुन्दे हन। खबा फेफडा अते सज्जा फेफडा इनना फेफडेयां तो बाद एठा वाला आंग जिसनू डाया फ्रम किया जन्दा है अते इसनू पुंजाबी वेच पेट पर दा वी केंदे हन। असी वेख्या साठी सा पर नाली दा पेला आंग नाक है एक ओ आंग है जिस राही असी वाता वर्नवे विच्रियां गैसा दा अदान पर दान करते हैं। कमण सर आम करके केहा जन्दा है के सनू नाक राही साल लेना चाइदा है ना के मून आल अजेहा क्यों। सर सनू नाक राही ही साल लेना चाइदा है क्योंकि नाक राही साल लेने बहुत सारे फैरे हन। येविनगे जदों सी सा लेंदे हाँ तों साड़े नक वेचे छोटे छोटे वाल मुझोद हुद हैं ओ साड़े नक रही नई गई हवा विक्चों तूर भिट्टी देकर नानू भोक देंदे हैं ता जों साड़े फेबडे वेच्च ना जा सके दूसरा साड़े नाक वेच लेजदार के लिए हुदी है जिसनों मुसिलेज मेंबरेन कह दी है इस दा सब तो वड़ा काम साड़े शरीर अंदर जान वाले सूखम जीवानू रोकना क्योंकि ये सूखम जीव साड़ी सा प्रमाली वेचे चले जाएंगे तो सानु बहुत सारे ट्रोग हो सकती है इस तो लावा बच्चो तुसी वेट क्या होना है कि जेका रसी छोड़े ये शीशे दे टुकड़े उपर सा छट दे हां तब बहुत सारे जालवाशप आ जान दे हैं इनना जालवाशप न साड़े फिफड़ें वेच होना बहुत जूरी है इसे दर लई साड़ी जेड़ी लेजदार चिली है अंदर जान वाले सा वेच जालवाशप पार भी है ता जो बाहर वाली खोश कहवा नभी युक्त होके साथे फेफडियां वेचे जावे सो वेद्यार्थियों तुसी जाने ही लिया होवेदा के सामनों नाकराई सा क्यों लेना चाहिएदा है प्यार वेच्चों साथी सापर नाली दा अगला आंग सांग है जिसनों अपना इंगली श्वेच फेरेंग्स वी कहन दे हां एहे आंग पोजन नाली तते सा नाली दा एक सांजा रस्ता है सर इस दा मतलता एह होया के जदो असी पोजन खानने है ता एहे फिर सा नाली वेच्वी जा सकता है सर आम तोरते जेहा नहीं हुदा कारण के साड़ी सा नाली वेच्व एक कंडी टक्कर हुदा है जिसनों अपना एप्पी ग्रोटिस नी कहन दे हां ताँ एप्पी ग्रोटेस बहुत थोड़े समय लई साधी सा नाली नू बांद कर दिन्दा है अधि जिड़ा पोजन है वो पोजन नाली दे वेची ही जाता है एथे असी तो अनू यहे गलद दसना चामांगे के कदे भी खाना खांदे समय बोलना नहीं चाहिदा सर इत्थे मैं वद्यार्तिया नू एक चीड़ी बोड़ दसना चामांगा प्यारे वद्यार्तियो जदो तुसी कसरत कर दे हो जा तुसी ग्राउन वीचो खेड के आंदे हो तो तो आनू बहुत तेजी नल सा आ रहा होंदा है जिए असी उस समय पानी पिन दे हाँ सक्ट कसरत कर दे हाँ जा खेड के होंदे हाँ ते सानू सा चड़या होंदा है तो सानू कोजवी खाना पिना नहीं चाईदा जोदो तक के असी आम हालता दे वेच्च ना आ जेगे सा पर नाली दा अगला अंग है कंट जिसमों असी लेरेक्स भी कहन दे हाँ इस दा मुख काम अब आज पैदा करना होंदा है अगला अंग है सानाली सानाली लग पग वी सेंटिमेटर लंबी एक ट्यूब होंदी है जो के फेवड़या वेच्च जाके वंडी जान दी है जिसमों असी ब्रॉंक काई कहन दे हाँ सानाली वेच्च सी अकार दे काटी लेग दे छले हुंदी हाँ जिन्ना दा मुख काम किसे वी हलात वेच्च सानाली नो पिछकनतों बचोना हुंदा है सुप्यारे बैच्चियों साढ़ी इस प्रनाली दा अगला आंग फेवड़े हाँ साड़े को दो फेफडे हुँदे हैं, सज्जा फेफडा, अदे, खबा फेफडा साड़ा सज्जा फेफडा, खबे फेफडे नालों, अकार विच कुछ वड़ा हुदा है अजया क्यों? सर उस्ता कार्ण है कि साड़ा दिल सादे छाती कोड़ेच तिटे रुपवेच पे आए ज़ंदा है जिसनू दिल खोड के लिए हैं दिल खोड़े कार्ण साड़ा खबा फिफड़ा छोटा उंदा है अते सज्जा फिफड़ा कोज वड़ा उंदा है जीवें के असी पिलना पड़ चुके हैं के सा नाली अग्गे जाके दो पग्गा मिच बंडी जन्दी है जिसनों ब्रॉंकियोल केंदे हां ए ब्रॉंकियोल अगे जाके फिर हावा थेलियां जिननों असी ऐलबियोलाई भी केंदे हां वेच वंडी जान दी है प्यारे विद्यार्थियों तानू पता है के एक फेवडे वेच किन्ने ऐलबियोलाई हुंदे हां लगपाग तैनसो पंजार मिलियां विजी सर एथे वद्यार्थी मेरी कालसुन के हरान होंगे विडियां इहे गुबारे वर्गियां एल्जो लाई उंदियां हन जेकर इना दी सारी सता नू जोड़ दिता जावे ता लगपाग असी वर्ग मीटर हुंदी है जो के एक टैनिस पोड़ दे खित्रफल दे बराबर है सो प्यारे विडियार्थीयों तो अनू इच्थे चान के एक होर हरानी हुएगी कि कुदरत ने एड़ा वड़ा खित्रफल साढ़े पेब्ड़ियां मेंच क्यों दिता क्योंकि जिन्ना जैदा कित्रफल हुएगा उन्नी ही जैदा गैसा दा अदान परदान हुएगा सो प्यार्थीयों तुसी एल्वियो लाई बारे जानने है एल्वियो लाई को बारे रूपी रचनावाहन जिन्ना दी सता बहुत पतली हुंदी है इनना दे आले दो आले लहू के शिकावाद एक विस्प्रित जाल हुंदा है जो के कार्बन डाइकसाइड अते आकसीजन दा अदान परदान बढ़ी ते जीनाल अते असानी नाल करन वेच सहायता कर दे हन अले लहू लाइटों आकसीजन लहू वेच अते लहू विचली कार्बन डाइकसाइड अले लाइवेच अदान परदान हुंदी रेंदी है साड़े लगु वेच हीमोगलोबिन नामक एक वर्नक होदा है जो एल्बियोलाईतों आक्सीजन प्राप्त करके खूल विचली आक्सीजन नूँ श्रीर बे वकवक पगा तक लेके जाता है सर जे हीमोगलोबिन ना होबे ता फिर आक्सीजन वकवक पगज नहीं पहुं सकते सर बहुत हो दिया प्रेशन है तो अड़ा बच्चे जे साड़े श्रीर वेच लोगु वेच इह वर्नक नाम दा ता फिर्फडिया तो पेरा तक आक्सीजन दा एक कनूँ जो के परसर्म विदी रहीं जाना सी उसलई लग पग तेन साल दा समा लगदा सो इसलई साड़े श्रीर वेच आक्सीजन मूँ फेपड़या तो वक वक पागा तक लजान लई हिमोग्लोबिल वर्नक दा होना बहुत जरूरी है सो प्यारे बद्यार्थियों हिमोग्लोबिल दी महत्ता बारे जरूर पता लाग गया होवेगा तो हनो बच्यों खून द्वारा लिजाई गई आक्सीजन श्रीर दे सारे सेलना वेच प्रवेश करती है ते सेलना वेच जो सार्ण कार्गोहईडरेट हन जिने के गुलुकोज इनना दा आक्सी करन होना है आक्सी करन होनते उर्जा, कार्बन डायक्साइड पानी उत्पन होदा है इस उत्पन होई उर्जा नू प्लसी श्रीर दे वक्वक क्रियामाली वर्त लेंदे हा अते कार्बन डायक्साइड खून द्वारा ही फेवडियां तक जान्दी है हते उसे रस्ते एल्जो लाई विच्छों भूंदी होई श्रीर विच्छों बाहर चली जानी है वद्यार्तियों, हुन तक जो कोज दुसी मनुखी साह पर नाली बारे सिख्या अब उस दी एक छोटी यही दोहराई इस एनिमेशन दे जरिए करिए सदार्न वाजु मन्डली दबाते नक द्वारा आकसी यन युक्त गैसा नूँ श्रीर अंदर ले आ जान्दा है जो के साड़े सांग, कंट अते ट्रेकिया विच्छों हुंदिया होई या ब्रोंकाई दे जरिए फेफडया विच पोंच दिया हान जिमें के तुसी इस किरिया विच वेख रहे हो उस तो बात एहे गैसा साड़े फेफडया विच छोट गया छोट गया महीन ट्यूबा विच चलिया जान्दिया हन अते एनना दी अंतली ट्यूब नू अल्वियोलर डक्ट केहा जान्दा है जेस उपर एक गुबारे वर्गी रचना जिसनू के असी अल्वियोलाई केंदे हां एहे अल्वियोलाई खोंध या महीन केशी कावा द्वारा किरी हुदी है जेस कार्न अल्वियोलाई विच ली आक्सीजन खोंवेच चली जान्दी है अते खून विचली कार्बन डायोकसाइड एल्वियोल लाई वेच्च चली जान्दी है खून वेच गई होई आकसीजन हीमोगलोबिन द्वारा श्रीर दे सारे पागां तक पहुँच जान्दी है इस तरीक के स्वाजू मंडलतों साड़े श्रीर विच आकसीजन पहुच दी है अते कार्बन डायोकसाइड उसे रस्ते साड़े श्रीर विच्चों बाहर चली जान्दी है सुप्यारे विद्यार थियो तुसी होन तक मनुखी सा परनाली बारे समझ चुके होंगे आओ अपा होन अगले ओप विशे बारे गालबात करिए जिवेर यसी सा परनाली बारे पड़िया आओ हुन सा लेंदी प्रकेरिया बारे जानी लिए सा लेंदी पर किर्या वाजू मंडल विच्चों आख सीजन जूत गैसांदा अंदर ले जाना अते फार्तू गैसांदा श्रीर विच्चों बार कड़ना सा लेना खवादा है ता आओ हुनिक किर्या करिये तुसी भी मेरे वर्गन छाती दे हाथ राखके एक डूगा सा लो जदो तुसी एक डूगा सा लेंदे हो ता तुसी एह चीज मोट किती होनी है के साधिया पसलिया उपरवाल अते बाहरवाल नो निकलिया हन ते साधे अंदर पेट पड़दा चप्टा हो जानदा है इस दे चप्टा होन ते छाती कोड विचला आईतन वज जानदा है सानू पता ही है आईतन वज जानदी हवादा दबा कटदा है जिस कारण वायू मंडली हवा नाक विच्चों हुंदी होई साधे फेवड़या विच पोंच जानदी है तो इस प्रकिर्या नो साधा अंदर लेना केहा जानदा है सो प्यारे विचार्थियों तुसी समझया के साधने दस्या अपनू के सा लेन वेरे असी की की कर देया ताहुन इससे त्रिक्के ना ले आपा सा बार कड़न दिक्रया नो भी समझ सक देया तुसी सारे जाने डलके सा नो बाहर कड़ो तुसी नोड़ गिता होने के पसलियां हेठानू अते अंदर वालनू तास गिया जद की साड़ा पेड़ पर दा जाए डाया फ्रम गुंबद अकार दा हो गया जिस दे सिटे वजो छाती खोड़ दा आइतन कट गया छाती खोड़ दा इतन कटन दा मतलग है वि अंदर हवा दा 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 वाद गया ता अपनू पता ही है कि हवा जो है वाद दा दा तों कट दा वालर गती कर दी है जिस दे सिटे वजो अंदर छाती खोड़ दे वेचल दा जादा है जद के बाहर दा कट है ता साड़ी हवा फेव बच्चेव तुसी इस एनिमेशन द्वारा सा अंदर रयन वेले अते बाहर कड़न वेले पसलिया अते डायाफ्रम दी गतिया वेख सकते हों। सा अंदर रयन समें पसलिया बाहर वल अते उपर वल हो जान दिया हन अते डायाफ्रम बिलकुल चप्टा हो जानता है। जदोंके सा भार कड़न समें पसलिया थलेवल अते अंदर वाल हो जांदिया हन अते डावाप्रम गुबंद वर्गा हो जांता है इन्ना गतियानू इस एनिमेशन वेच चे प्याननाल देखो अते सम्ज़न्दी कोशिश करो के सा अंदर लायन समें अते बाहर कड़न समें बच्चो असी साधी सा परनाली नूँ एक छोटे ये माडल ने रूप वेच भी दरसा सकते हैं तुसी की करना है इस माडल नूँ बनान लई अधी कट्टी हुई बोटल पाई दो गुबारे एक वड़ा गुबारा इन्ना चीजानू लेके उपर दिते कॉर्क वेच एक छो कोटा हजया सुराह करके पाईप नूँ विच्चो लंगा दिना है अते इस पाईप दे अगले श्रियानाल गुबारे देनी हैं येके तुसी माडल वेच वेख रहे हों अते इसने हेटले पासे तुसी एक वड़ा गुबारा कट के लगा दिना है तब उस तो बाद इसनू कर दिना है बच्चो इतने एक गाल्दा तेहां जुरूर रखना तुसी कीए के इसक गाल्दा तेहां रखना है कि एहे पूरी तरह हवा बांद होना चाहिदा है जेकर हवा बांद ना होया इहे साथ जब लगए होई तो गुबारे हैं एसाथे फेफडया नो तरसा रहे हैं अते जबी उपर निकली होई ट्यूब है एसाथी सा पर नाली विचली सा नली नू उठा रही है सा नाली जो के नक तो अगे फेफडया में चे जानी है अते इस पे हेठा लगया वया वड़ा पाव डायाव्रा मुनू परदर्शित करता है सब बच्चो, हुन मैं अब्जीज साहब नू कमांगा के इस बने गोए मनुक्री सा परनालीबे माडल नू बच्चेया नू विस्थार साहब पसंद तो प्यारे विद्यार्थियो, तुसे एहे माडल ते आनना देख रहे होंगे ता इस बेच्च तो आननू हरे एक पाग नजर आ रहे है बड़ा ही वदिया दस्या गया ता नू के जड़े गुबा आ रहे है एक कि नू दर सोंदे बएने शाबाश, फेवड़े आनू ता प्यारे विद्यार्थियो, सब तो पेलना केडिया बोतल दा पाग तनू दिखाई दे रहे है एहे साथी छाती खोड नू दर सोंदा है ता सब तो पेलना जड़ो असी देखना चोने है के सा लैन मेरे साड़े नल की वाप परदा है ता की हुंदा है जड़ो असी सा अंदर नू लेके जान दे हा ता साड़ा पेट परदा ओस प्राइं ते थले वाल नू चला जान दा है केंदा पाप छाती खोड़ दा इतन वाद जान दा है ता सिट्टे वो जो तुसी देख रहे हो गुबारे जड़े है फोल गए तो गुबारे किनू शोगर देने फिफड आनू ते इस दे उल्ट जड़ो असी सा बार कट दे हा ता उस वक्त साड़ा पेड पर दा उपरवाल नो उड़ता है पाप के है गुम्बद रुपी अकारदा हो जान दा है ता तुसी देख रहे होंगे गुबारे ज़ी शकल विच कोई परवर्तन आया एहे सुंगड दे ता सुंगड अन्दा कार्ण की है एह इना विचली हवा शरीर विच्चों बाहर निकल गई सो उमीद है कि तुसी एहे माडल नो चंगी तरह समझ लिया होगेगा हुन एहे माडल तुसी सारे ने आवदा आवदा त्यार करना है आते आवदे संगी साथियानों इस दे बारे चंगी तरह जानों करोना है